नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आप देख रहे हैं Traders Dream. आज के इस एपिसोड में रिलायंस पावर और रिलायंस इंफ्रा स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले रिलायंस पावर को देखेंगे और वीडियो को आगे बढ़ाएं इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया है। मार्केट साइंटिस्ट के चैनल को विजिट करें, कंटेंट पसंद आए तो उसको भी सब्सक्राइब करेंगे। रिलायंस पावर देखेंगे तो टेन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के आसपास के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। यहाँ थोड़ा वीकनेस दिखा है क्योंकि मार्केट में सेलिंग प्रेशर दिखी, नहीं तो टेक्निकली एक बड़ा बाउंस बैक दिखा था। यहाँ से अगर टेन के आसपास की बाइंग मिले तो जरूर बाइंग कर सकते हैं, जहाँ डबल बॉटम ब्रेकआउट के बाद इजली स्टॉक में ट्वेल्व टू फिफ्टीन तक के लेवल दिख सकते हैं within maximum three to five month के ड्यूरेशन में। यहाँ देखेंगे तो Reliance infra one of the best trending stock हो सकता है शॉर्ट टर्म ट्रेडर के लिए। 150 के प्राइस पे ट्रेड हो रहा है। गवर्नमेंट के तरफ से 48,000 करोड़ के जो पेंडिंग ड्यूज थे, वहां हाईकोर्ट के तरफ से बड़ा बेहतर न्यूज़ दिखा है। डीएमआरसी को कहा गया है कि जो पैसा है वो तुम पे करो। यहाँ वही न्यूज़ को लेकर के देखेंगे तो ट्रेंड होते हुए दिख रहा है। इसके साथ ही डिलीवरी भी काफ़ी बेहतर दिख रही है, ट्रेंड भी पॉजिटिव है। और यहाँ देखेंगे ब्रेकआउट 162 के आसपास का लेवल है जो पहला टारगेट होगा। इसको ब्रेकआउट करती है तो 194 से 250 तक के लेवल नेक्स्ट थ्री मंथ में इजीली दिख सकता है।